नमस्कार मैं हूँ सिम्रन मेरागी और आप MP7 यूज चैनल को सबिस्क्राइब जरूर करें देखे आज का राशी फल मेश राशी मन को शांती मिरेगी आत्म विश्वाश भरपूर रहेगा कारोवार में व्रद्धी होगी परंतु परिश्रम अधिक रहेगा रहन-सहन अव्यवस्तित रहेगा स्वास्त का ज्यान रखे आत्म सहित रहे क्रोध के अतिरेक से बचे कला एवं संगीत में रुची हो सकती है पारिवारिक जीवन सुक्माई रहेगा कार्यशेतर में परिश्रम की अधिकता रहेगी किसी मित्र का सयोग मिल सकता है लाप के अवसर मिलेंगे विश्राशी आत्म विश्वास से लबरेच रहेंगे कलाया संगीत में रुची बढ़ सकती है नोकरी में कारिशेत्र में बदलाव की संभावना बन रही है यात्रा पर जा सकते हैं अती उच्चा ही होने से बचे बादचीत में संतुलन रहें भाईयों से वादिवाद की इस्तती बन सकती है पारिवारिक जीवन सुख मैं रहेगा मित्रों से आपसी मलमुटा हो सकता है शेश्रीक कार्यों में वान्चीत परिणा मिलने के योग है मितुन राशी मान्चीक शांती रहेगी परन्तु फिर भी देड़े बनाए रखने के प्रयास करे पारिवारिक जीवन सुख मैं रहेगा नोक्री में काज़ शेत्र में कुछ परिवर्तन हो सकता है काज़ शेत्र में कटिनाईयों से परेशान हो सकते है श्रणे रुष्टा श्रणे टुष्टा के भाव मन में रहेंगे आई में कमी एवं खर्चों में व्रद्धी की इस्तती रहेगी धर्मकर्म में रुजान बढ़ सकता है अधिक परिश्रम के बाद दी सफलदा संदिक दे करकराशी मन में उत्तार चड़ाव रहेंगे खर्चों की अधिक्ता से परिशान हो सकते है नोकरी में विदेश यात्रा के योग बन रहें शाषन सत्ता का सयोग मिलेगा आत्म विश्वा से परिपुर्ण रहेंगे सोबा में चिर्चिरापन हो सकता है देश शिल्ता में कमी रहेगी स्वास्त का ध्यान रखे मित्रों का सयोग मिलेगा कारोबार में व्यवदान आ सकते हैं लंबी यात्रा पर जाने के योग बन रहे हैं यात्रा सुकद रहेगी सिहराशी मानसिक शांती के लिए प्रयास सपलोंगे शाषन सत्ता का सयोग मिलेगा देजे शीलता में अभी कमी रहेगी जीवन साती को स्वास्त विकार हो सकते हैं नोक्री में इक्षा विर्दुक कालेशेत्र में परिवरतन हो सकता है रहन सहन अव्यवस्तित रहेगा किसी प्रोपर्टी से आई के इस्त्रोथ विक्सित हो सकते हैं माता का सयोग मिलेगा लंबे समय से अधूरी काजे जोजना को पूरा करने में सफल रहेगे कन्याराशी वानी में मधूरता रहेगी धार्मिक संगित के प्रती रुजान बढ़ सकता है शेश्रिक काईलों के लिए विदेश प्रवास हो सकता है भागदोर अधिक रहेगी वानी में सोम्यता रहेगी परन्तु क्रोज के अतिरेक से बचे कुटुम्बो पईवार में धार्मिक काजे होंगे वस्त्रोयम गवणों पर खर्च बढ़ सकते हैं आता पिता के आर्टिक सयोग मिल सकता है मन में नकारात्मक पता का प्रभाव हो सकता है आत्मसयत रहे तुला राशी मन में उतार चड़ाव रहेंगे पिता का सानिध्य मिलेगा कारोबार में व्रद्धी होगी परिश्रम अधिक रहेगा किसी मित्र का सयोग मिल सकता है नकारात्मक विचारों का प्रभाव रहेगा परिवार का साथ मिलेगा आत्मसयत रहे क्रोद के अतिरेक्ट से बचे जीवन साती से वेचारिक मद्बेद हो सकते हैं रहन सहन में असहच रहेंगे कारोबार के विस्तार के लिए खर्च बढ़ सकते हैं परिवार के साथ किसी धार्मिक इस्तान पर जाने का काजक्रम बन सकता है पीता की स्वास्त का ज्यान लखे मित्रों का सयोग मिलेगा आत्म सैयत रहे धार्मिक कार्यों में व्यवस्ता हो सकती है वानी में सोम्यता रहेगी शेश्रीक कार्यों में कथिनायां आ सकती है संतांको स्वास विकार हो सकते है खर्चों में व्रद्धी होगी मिठे खानपान में रूची बर सकती है लाप के अवसर मिलेंगे धनुराशी मन प्रसंद रहेगा आत्म विश्वास भरपूर रहेगा शेश्रीक कार्यों के सुकत परिणाम मिलेंगे मिठे खानपान में रूची बर सकती है सेहत का ध्यान रखे पठन पाठन में रूची बढ़ेगी शेश्रीक एवं शोद्धादिक कार्यों के सार्थक परिणाम मिलेंगे रहन सहन में असहज रहेंगे जीवन साती का सयोग मिलेगा परिवार में धार्मिक आयोजन हो सकते हैं विदेश यात्रा पर भी जाना हो सकता है मकर राशी कलाया संगीत में रुची बर सकती है नोकरी में अफसरों से सदभाव बनाई रखे कारेशेतर में कठीनाईयां आ सकती है परिश्रम अधिक रहेगा वानी में कठोता का प्रबाव रहेगा बादचीत में संतुलित रहे मन अशांत रहेगा क्रोद के अतिरेक से बचे आत्म विश्वास में कमी आएगी पितागों स्वास विकाग हो सकते हैं नोकरी में परिवर्तन के योग बन रहे हैं परिवार से दूर जा सकते हैं कुंबराशी मन अशांत हो सकता है मन में नकारात्म विचारों के प्रबाव से बचने के प्रयास करें नोकरी में इच्छा वीरुद्द कोई अतिरीक्त जिम्मेदारी मिल सकते हैं आत्म सहीयत रहें क्रोथ के अतिरेक्त से बचें घर परिवार में धार्मिक मांगलिक कार्य हो सकते हैं व्यर्थ के विवार एव़म जगडों से बचें धर्म के प्रती शुरद्धाबाव रहेगा, कार्य की इस्तती में सुदार होगा, खर्च अधिक होने से मन परिशान रहेगा मीन राशी, दामपत्य सुक में व्रद्धी होगी, घर परिवार में धार्मिक कार्य हो सकते हैं शेश्रिक कार्यों के सुकत परिणा मिल सकते हैं, परिवार में शुक शान्ती रहेगी शेश्रिक कार्यों में व्यवदान आ सकते हैं, स्वास्त के प्रतिस सचेत रहें आत्मसंयत रहें, माता पीता को स्वास्त विकार हो सकते हैं, मित्रों का सयोग मिलेगा चिकित्सिक खर्च बढ़ सकते हैं पालिवारिक जीवन सुख में रहेगा देखते रहे हमारे साथ MP7 News